सबसे पहले ये समझते हैं कि मटेरियल जो भी हमारे आसपास होते हैं, जैसे कि प्लास्टिक हो गया, हवा हो गई, हमारा खुद का शरीर ही हो गया, कॉपर का वायर हो गया, बल्ब हो गया, जो भी चीज़ हमारे आसपास है उन सब का रेजिस्टेंस है। कुछ चीज़ों का रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा है, दूसरी चीज़ों से बहुत ज़्यादा है। जैसे कि कॉपर का रेजिस्टेंस बहुत ही कम है, पर जो कॉपर के आसपास हम रबड़ देखते हैं इसका रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा है। हवा जो सूखी हुई होती है उसका रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा होता है। तो जिन चीज़ों का रेजिस्टेंस इतना ज़्यादा होता है कि उसमें से करंट बहुत ही थोड़ा सा या बहुत ही मुश्किल से निकल पाता है, उसको हम इन्सुलेटर कहते हैं। उनका रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा है। और कंडक्टर्स वो होते हैं जो कि बहुत रिलेटिवली आसानी से करंट को अपने अंदर से बहने देते हैं। कंडक्टर्स क्या हो गए, आपको कॉमनली मिल जाएगा, जैसे कॉइन, कीज, जो भी मेटल की चीज़ें हैं, मेटल या मेटल से रिलेटेड चीज़ें हैं, उनसे बनी हुई चीज़ें हैं, वो सारी ही गुड कंडक्टर होती हैं। मेटल हमेशा ही जनरली सारे ही गुड कंडक्टर, अच्छे कंडक्टर होते हैं बिजली के, क्योंकि उनमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो कि हमने हीट में भी पढ़ा है। बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं जो आसानी से एक जगह से दूसरी जगह करंट को ले जा सकते हैं। पेंसिल की आपकी लीड है जो, वो इसका जो है एक एक्सेप्शन है। हालांकि वो मेटल नहीं है, वो ग्रेफाइट की बनी होती है, उसमें ग्रेफाइट होता है, पर वो उसके बावजूद भी गुड कंडक्टर होती है electricity की। तो इसका मतलब सारे ही कंडक्टर, सारे ही मेटल अच्छे कंडक्टर हैं, पर कुछ नॉन मेटल भी हैं जो कि अच्छे कंडक्टर हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे जो भी चीज़ें मेटल नहीं है वो बैड कंडक्टर ही है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बॉडी जो है हमारी <laughs> मेटल की बनी हुई नहीं है, उसके बावजूद भी वो गुड कंडक्टर है, अच्छी कंडक्टर है electricity की। उसके साथ में जैसे पानी है, पानी अकेला अच्छा कंडक्टर नहीं है, पर पानी के अंदर अगर आप नमक डाल दें, पानी के अंदर कोई भी इम्प्योरिटी होगी, जैसे नमक हो गया, तो वो अच्छा कंडक्टर हो जाएगी electricity की।